हेलो फ्रेंड आवाद से आपको पता चल गया होगा कि यह दो मत्री हमने बनाई है वह कितना क्रिस्पी और क्रंची बना हुआ है तो इसे मैंने कैसे बनाया है वह मैं आगे वीडियो में बता दूंगी तो आग चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो क्रणा बना양 है कि मैं सब्सक्राइब कर दो कर दो के बताते हैं को अंडरिव सौक्राइब के लगबग पनीर यह बाजार से बाजार का पनीर है तो से मैंने रपरी मोता मोता notchा कि कारप करके इसे मिक्सर-जार में लाखक रखके इसे पीसे रिए हैं हम इसे निकाल लेंगे एक बड़े से बतन में और उसमें ढालेंगे आटा या मैदा या अता जो भी डालेंगे जिसके भी आप बनाएंगे तो इतना की पनीच जो हमने पीसा हुआ है उसमें वह मिक्स हो जाए मतलब अच्छी से उसका ब्रच आये उसमें बड़े चमट से 4 या पंच बड़े चंबत से आटे का बनाएं तो आता ही डाला हुए तो उसमें हम डाल देंगे उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे पधिर में तो मंग्रेला अज़वाइन कसूरी में थी और देंगी हम नमक तो ये बाकी इसमें डाल करके बसे तरह से हम मसल मसल करके मिक्स कर देंगे ताकि पनीर और आता है यही कि बना रहे आप मिक्सहों, जब रहे मुक्स ही हो जाएगा तो फिर को झाण सकती तो के सी बांक पनीर यहलोग फंक रहें ज़्वर करएंगे पीछ सकते हैं तो मैंने भूल गई थी तो मैंने इसे बाद में इस तरह से डाल दिया है तो एक या दो क्यूब जो भी आप डालना चाहिए वह आप उसमें डाल दीजेगा और फिर उसे भी हम अच्छी तरह से उसे हम मिक्स कर देंगे थोड़ा मसल दे हुए इसे मिक्स किजिएगा अभी अच्छी तरह से मसल गया है तो जो मिक्सेजार में जो थोड़ा सा लगा हुआ थो थोड़ा सा पानी डाल करके वो भी अमने इसमें डाल दिया है और इसका टाइट सा डो त्यार कर लेंगे पानी बहुत थोड़ा थोड़ा डाल करके तब फिर इसे गुथिएगा इसके आटे को अब तेल लगा करके इसे हम मतलब थोड़ी दर के लिए 10 मेट के लिए रेस के लिए छोड़ दीजेगा फिर इसके बाद इसे हम एक लोईया बनाएंगे अपने हिसाब से खלה उतने हम SMikt और इसे हम बेल लेंगे अःचा अवं मुटा inom सब्लेंगे और इसे फॉक से या सडा से जिससे भी इसे हम थोड़ा थोड़ा उस पर through-sh called सब्सकिति काट करें ऐसे थो या काट कर जाता है इसे चोटी-चोटी भी बना कर बना यह ठीच को भी boost काकट सब्सक्राइब करें यह इसे न depicted प्लेट से घरें लूर्ण सब्सक्राइब टूकर सब्सक्राइब इसे फॉक से इसे में होल कर दें यह देखे मैंने इसे इस तरह से कर दिया है आप जैसे आपको सुधा हो उसे आप उस तरह से आप इसकी मठ्रियां बना सकते हैं आप इसे अलग-अलग छोड़ी छोड़ी पूरियों की तरह भी आप इसे बना सकते हैं इसे पूरी की तरह छो तेल को हम बहुत जादा गर्म नहीं करेंगे मीडियम हिट पर रखेंगे और एकए करके इसमें डाल देंगे और डाल करके इसे तुरंत ही इसे चलाएंगे नहीं 2 मिनिट के लिए इसे ऐसे छोड़ देंगे पहले तो यह नीचे जा करके बिल्कुल तली में बैठ जाता है ने करेंगे मेडियम लोग पर ही इसे फ्राइब करेंगे क्रिस्प होने तक यह देखे मैंने इसे इस तरह से निकाल लिया है यह थोड़े से मैंने चपाती की तरह भी बना दिये हैं रेस्पी अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और आप मुझे भी बताइएगा क्यासा लगा थैंक्स पर वाचिंग तिंग